नमस्ते दोस्तों, आप सभी को मेरे चैनल पे स्वागत करते हैं। दोस्तों, आज के टॉपिक में हम आपको Microsoft Excel में choose function को यूज़ करके कैसे आप reverse vlookup को अप्लाई करेंगे, इसका पूरा प्रोसेस step by step दिखाऊंगा। तो वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है, वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। तो चलिए प्रोसेस को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे देखिए मैंने एक टेबल को डिज़ाइन किया है, जहाँ पे मैंने लिया है नेम, डेजिग्नेशन, सैलरी और एम्प्लॉय आईडी, और यहाँ पे मैंने लिया है employee ID, name and salary. तो यहाँ पे जो एम्प्लॉय आईडी है इसके ऊपर बेस करके मैं आपको यहाँ पे choose function को अप्लाई करके दिखाऊंगा। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे टेबल में से एक एम्प्लॉय आईडी को यहाँ पे लिखूंगा S M double zero one two five. तो इसी एम्प्लॉय आईडी के ऊपर बेस करके मैं यहाँ पे आपको नेम और सैलरी को निकाल के दिखाऊंगा। तो इसके लिए यहाँ पे हम vlookup formula को अप्लाई करेंगे और उसके बीच हम यहाँ पे choose function को अप्लाई करेंगे। तो फॉर्मूला में आपको लिखना होगा equal V lookup, first bracket को ओपन कर लेना है, फिर आपको यहाँ पे देना होगा लुकअप वैल्यू। तो लुकअप वैल्यू होगा आपका ये एम्प्लॉय आईडी का ये सेल। फिर आपको देना होगा कॉमा, कॉमा देने के बाद आपको यहाँ पे चूज फॉर्मूला को अप्लाई करना है। तो यहाँ पे लिखेंगे चूज, फर्स्ट ब्रैकेट को ओपन करेंगे और यहाँ पे आपको इंडेक्स नंबर देना होगा। तो हम यहाँ पे कर्ली ब्रैकेट को ओपन करेंगे और यहाँ पे लिखेंगे one comma two, curly bracket close. यहाँ पे हम दो इंडेक्स देंगे। फिर आपको यहाँ पे देना होगा कॉमा, कॉमा देने के बाद आपको यहाँ पे टेबल में से एम्प्लॉय आईडी के जितने भी डेटा है इन सारे डेटा को आपको यहाँ पे सिलेक्ट कर देना है, सारे डेटा को। फिर आपको यहाँ पे देना होगा कॉमा, कॉमा देने के बाद आपको यहाँ पे वैल्यू टू में टेबल में से जितने भी एम्प्लॉय के नाम है इन सारे नेम को आपको यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना होगा। सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पे आपको ब्रैकेट को क्लोज कर लेना है। फिर आपको यहाँ पे देना होगा कॉमा, कॉमा देने के बाद दोस्तों ध्यान से एक बार देखिएगा, यहाँ पे जो फर्स्ट इंडेक्स हमने लिया है उसमें हमने लिया है एम्प्लॉय आईडी को और सेकंड इंडेक्स में हमने लिया है नेम को। तो हम यहाँ पे नेम को निकालेंगे, तो इसके लिए आपको यहाँ पे लिखना होगा टू, फिर आपको यहाँ पे देना है कॉमा, एग्जैक्ट मैच के लिए हम लिखेंगे ज़ीरो, ब्रैकेट को क्लोज करेंगे और एक बार एंटर प्रेस करना है। एंटर प्रेस करने के साथ ही यहाँ पे देखिए उस एम्प्लॉय का नाम यहाँ पे आ चुका है। टेबल में एक बार देखते हैं उस एम्प्लॉय आईडी के अगेंस्ट में जो नाम है वो देखिए यहाँ पे मैच हो चुका है, मतलब कि हमारा जो फॉर्मूला है वो बिल्कुल सही है। आप यहाँ पे किसी भी एम्प्लॉय आईडी को लिख के इजीली उस एम्प्लॉय के नाम को फाइंड कर सकते हो। तो मैं यहाँ पे एम्प्लॉय आईडी को चेंज करूँगा। चेंज करने के साथ ही यहाँ पे देखिए ऑटोमेटिकली उस एम्प्लॉय का नाम यहाँ पे आ चुका है। आप यहाँ पे किसी भी एम्प्लॉय आईडी को डाल के ईजिली उस एम्प्लॉय के नाम को फाइंड कर सकते हो। तो मैं यहाँ पे और एक एम्प्लॉय आईडी को लिखूंगा। लिखने के साथ ही यहाँ पे देखिए ऑटोमेटिकली उस एम्प्लॉय का नाम यहाँ पे आ चुका है।
टेबल में एक बार देखते हैं तो टेबल में से देखिए उस एम्प्लॉय आईडी के अगेंस्ट में जो नाम है वो यहाँ पे मैच हो चुका है। तो यहाँ पे आप किसी भी एम्प्लॉय आईडी को चेंज करके ईजिली किसी भी नाम को फाइंड कर सकते हो। अब मैं दोस्तों आपको यहाँ पे सेम फार्मूला अप्लाई करके सैलरी को निकाल के दिखाऊंगा। तो इसके लिए फार्मूला में आपको लिखना है equal V lookup, first bracket को ओपन करेंगे, फिर आपको यहाँ पे लुकअप वैल्यू में आपको एम्प्लॉय आईडी के इस सेल को सिलेक्ट कर लेना है। फिर आपको देना होगा कॉमा, कॉमा देने के बाद यहाँ पे हम अप्लाई करेंगे चूज फार्मूला को, चूज फर्स्ट ब्रैकेट ओपन, फिर इंडेक्स नंबर में हम यहाँ पे कर्ली ब्रैकेट को ओपन करेंगे one comma two, curly bracket close, फिर यहाँ पे आपको कॉमा देना है। फिर आपको यहाँ पे वैल्यू वन में एम्प्लॉय आईडी के जितने भी डेटा है इन सारे डेटा को आपको यहाँ पे सिलेक्ट कर देना है। फिर आपको देना होगा कॉमा, कॉमा देने के बाद आपको वैल्यू टू में यहाँ पे सैलरी के जितने भी डेटा है इन सारे डेटा को आपको यहाँ पे सिलेक्ट कर देना है। फिर आपको यहाँ पे ब्रैकेट को क्लोज करना है, फिर आपको देना होगा कॉमा, कॉमा देने के बाद आपको यहाँ पे सेम हम यहाँ पे सैलरी को निकालेंगे। इसके लिए आपको यहाँ पे लिखना होगा टू, फिर आपको देना होगा कॉमा, फिर आपको यहाँ पे लिखना होगा एग्जैक्ट मैच के लिए ज़ीरो, फिर ब्रैकेट को क्लोज करेंगे और एक बार एंटर प्रेस करना है। एंटर प्रेस करने के साथ ही यहाँ पे देखिए उस एम्प्लॉय का जो सैलरी है वो यहाँ पे निकल के आ चुका है। एक बार टेबल में देखते हैं उस एम्प्लॉय आईडी के अगेंस्ट में जो सैलरी है वो देखिए यहाँ पे हमारा जो फॉर्मूला है उसके साथ यहाँ पे मैच हो चुका है। ये देखिए आप यहाँ पे किसी भी एम्प्लॉय आईडी को लिख के ईजिली उस एम्प्लॉय का नाम और सैलरी को फाइंड कर सकते हो। तो मैं यहाँ पे और एक एम्प्लॉय आईडी को लिखूंगा। लिखने के साथ ही यहाँ पे देखिए ऑटोमेटिकली उस एम्प्लॉय का जो नाम और सैलरी है वो यहाँ पे आ चुका है। आप यहाँ पे किसी भी एम्प्लॉय आईडी को लिख के ईजिली उस एम्प्लॉय के नाम और सैलरी को फाइंड कर सकते हो। तो दोस्तों ये था सिंपल प्रोसेस जिसको यूज़ करके आप इजीली Microsoft Excel में choose function को यूज़ करके reverse vlookup को अप्लाई कर सकते हो। वीडियो अगर पसंद आया तो लाइक कर दीजिएगा। Thank you for watching the video. Please keep your support.